अगले सालीद पर सल्मान एश्वर्या का आमना सामना बस अब हबर पढ़ लीजिए एश्वर्या राय बचन और सल्मान खान के रिष्टों के बारे में दुनिया जानती है अभी इनके बीच बेहत नजदी की थी लेकिन फिर रास्ते अलग-अलग हो गए हम तुम्हारे है सनम के बाद कभी दोनों ने एक दूसरे के साथ काम नहीं किया दोनों की यही कोशिश होती है कि सारवजनिक स्थानों पर भी कभी एक दूसरे से न टकराएं लेकिन बॉक्स आफिस पर अब इन दोनों का आमना सामना अब्त्र हो गया है जी हाँ, हैश्वर या राय स्टार फिल्म भनने खान की रिलीज एट जैसे ही शुकरवार को घोशित की गई वैसे ही इस बात पर मुहर लग गई कि सलमान खान और हैश्व बच्चन की फिल्में पहली बार परदे पर टकराने जा रही है सलमान खान की फिल्में हर साल इद में रिलीज होती रही है और कुछ दिनों पहले ही घोशना कर दी गई थी कि रेमो डिसूजा के निर्देशन में बनने जा रही फिल्म रेस टीन को इद के मौके पर रिलीज किया जाया रेस के निर्माता रमेश टोरानी ने ट्विच भी किया था और अब फान्ने खान की रिलीज को 15 जून यानी ईद के मौके पर करने की घोशना कर दी गई है राके शोम प्रकाश मेहरा के प्रडक्शन में बन रही फिल्म फर्ने खान में एश के साथ राजकुमार राव और अनिल कपूर भी हैं जबकि रेस के तीसरे भाग में सल्मान खान के साथ जैकलीन फर्नांडिस और बॉबी देओल हैं एश्वर या राय बचन और सल्मान खान ने हम दिल दे चुके सनम में साथ काम किया था और बाद में सल्मान की हम तुम्हारे हैं सनम में एश ने और धाई अक्षर फ्रेम के में सल्मान ने गेस अपीरियन्स दिया था